गुजिया बनाना बहुत ही असान है और यह बात अब समझ में आ गई है मिंटों बनेगी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी तो चलिए बनाना है श्टार्ट करते हैं बीना देरी किये मैदा लेंगे मैदा में आधा कप सूजी लेंगे जैसे दो कप मैदा है तो आधा कप सूजी ले लेंगे मैदा की जगह आप आटे का भी यूज कर सकते हैं लेकि मैदा थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया बनता है इसमें हम डालेंगे दो चमच रिफायन तेल या फ़िर घी बटर तीनों चीज में सब पुछ भी टाल सकते हैं डालके इसको मैन बोलते हैं तो मैन डालकी अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से हातों पीश दर से स्वाइप करेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये मिल जाएगा इसमें अब हम इसका डो तैयार कर लेते हैं तो डो बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा पानी करके तीन से चार बार में डालेंगे और बढ़िया से मिलाते जाएंगे जैसा कि आटा गुनते हैं लेकि एक बात के यहां ध्यान रखना है क्योंकि गुजिया के लिए आटा ना हाड बनाया जाता है हाड रहेगा तभी जाके बढ़िया कुरकुरी और क्रिस्पी गुजिया बनेगे नॉर्मल जैसे आटा या पराठा के लिए बनाते हैं जैसा नहीं होना चीज बात का हम ध्यान रखेंगे तो इस तरह से हम बहुत ही असानी से आटा गुत के तयार कर लेंगे पांच मिनट के लिए रेष्ट होने देंगे जैसा कि हमने पहले ही बता दिया है कि गुजिया बनाना बहुत ही असान है और आसान को और भी आसान बनाते हैं तो चलिए रेडी मिन्ट या फिर घर पे बनाया हुआ खोया ले लेंगे और हम लेंगे एक कप या एक का टोड़ी नारियल का बुरा आदा आप कच्चा वाला भी ले सकते हो और जो बुरादा पैकेट में आता हो भी ले सकते हो अब हम इसमें डालेंगे हमारा खोया और खोया में चीनी मिक्स होता है तो हम अपने टेस्ट की अनुसार चीनी उपर से डाल सकते हैं कर दो है या फिर प्रहिए को पहले से पानी में डाल कर पिघ ला लिए है क्योंकि इसमें मिक्स करने में बहुत यह दो है तया ले Нटा है इसके लिए स्टाफिंग बनाना है यह वहा ही टेश्टी सही समझते हैं तो इसे हाथ से मिलाकर हम इसको रख लेंगे अब चलते हैं गुजिया का निक्ष्ट प्रोसेस में गुजिया के लिए पूरी बनाना है तो पूरी में स्लेप्स पर ही बना लूँगी चौकी की जोट नहीं पारती है बहुत ही असान होता है इस पर बनाना तो एक बड़ा सा लोई ले लेंगे ऐसी जैसे तैसे ज्यादा पॉर्ट बनाने की कोशिस नहीं करना ही यहाँ पे तो लोई बनाकर पेड़ा बना लेंगे और तेल में या फिर आटा में तो तेल में असानी होती है तो तेल में हम डालकर इसको पतला सा बेल लेंगे बहुत बड़े साइज का क्योंकि बार बर करना ना पड़े और हम जो गुजिया बनाएंगे वो मिन्नी साइज वाला बनाएंगे तो एक कटोड़ा लेंगे जितना बड़ा साइज छोटा से जब बनाना चाहते हूँ उतना बड़े साइज का कप्या फिर कट्रा ले ले लेंगे धार-दार वाला और उससे हम कट कर लेंगे सबको अलग-अलग कर लेंगे और अब हम इसको बनाएंगे एक पीस पूरी लेंगे और हाथ में रख लेंगे और जैसा कि अब देख सकते हैं कितने छोटे साइस के हैं खाने में बहुत मजाएगा मतलब दो वाइट में हमारा गुजिया खतम हुजाएगा और उसमें पूरी के अंदर हम डालेंगे एक चमच हमारा स्टॉफिंग जो ना करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है कि मैं क्या बता हुँ कि कैसे करना है तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैं कैसे कर रही हूं तो सेम प्रोसे से बागी सारा खुजिया बनाके तयार कर लेंगे एक प्लेट में रख लेंगे dü είναι ना साचा भी आता है शेंभी बना सकते ह घी में तो और भी टेश्टी बनेगा लेकि इतना सारा घी मेरे पास है नहीं तो मैं रिफाइन तेल ही बना रही हूँ इसको उलट पलट कर देंगे इस्टार्टिंग में हाई फ्लेम पर बनाएंगे गैस को धियान रखना बहुत जरूरी है कि हमें कितने टंप्रेश बनाने हैं तो इस्टार्टिंग में हमने हाई फ्लेम रखा हुआ था और जब तेल अच्छे से गरम हो गया तो हम मीडियम फ्लेम को कर देंगे इससे क्या होगा ना कि गुजिया जलेगा नहीं और कलर एकदम पॉर्फिक्ट आएगा अंदर से भी बाहर से भी एकदम पॉर्फिक्ट बनेगा तो हमारा जो गुजिया है भी अब देख सकते हैं कि लास्ट टेम में मैं उपर नीचे चारो तरफ से इसको हिला रही हूँ जिसे की कलर पॉर्फिक्ट है अच्छे है तो अभी ये गोल्डन कुलर का हो चुका है और कुरकुरी भी लग रही है क्रिस्पी जैसा तो हमारा ग रोसे से बाकी सारा गुजिया बना लेंगे तो इस होली इस गुजिया को ट्राइ जरू करिए तो फीड़एक जरू दीजिये आपको हमारी वीडियो पसंद आए तब लाइक कीजिये पसंद नहीं आए डिसलाइक कीजिये हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करिए तो